गांधी एक ऐसे निडर नेता थे जिन्हों ने एक बड़े समाज का खौब देखा और पूरे देश को उसमें शामिल कर लिया गांधी में जो फेरलेसनेस थे गांधी ने कभी ये नहीं सोचा कि अगर मैं ये बोलूँगा जो कुछ भी हो रहा है जो भी गलत हो रहा है उसके खिलाफ अगर मैं लेकिन वहां जाके सिर्फ एक मुद्दे को लेकर या उसको कुछ करके वापस नहीं आजाता है वहां स्कूल कोलते हैं वहां पहरा प्रहा केंपे इंकि ओड़रों का किस طरह से उनकी पड़ाई हो किस तरह वह गोंगटे खिलाफ पर्दे के खिलाफ एक केमपेन चलाते को यह समझ बहुत अच्छी तरह थी कि जो भी समाजिक मुद्दे हैं जो भी समाजिक प्रॉब्लम्स है वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं गांधी सिंबॉलिजम का मतलब जानते थे आज बहुत सारे लोग जो है वो इस बात को लेके तो सिंबॉलिक है से क्या होका लेकिन सिंबॉलिक चीजें भी एक बहुत असर डालती है गांधी ने बहुत सारी ऐसी चीज़ें की हैं जो इसको आउट ओफ दे पॉक्स कहते हैं जो एक ओर्डिनरी प्रोटेस्ट या प्रतिरोध में वो नहीं होती लेकिन गांधी ने ऐसी बहुत सारी चीज़ें की वो चंद लोगों को लेके चल पड़े डांडी मार्श करने नमक बना ऐसी चीज़ें कि हिम्मत भी लोग नहीं करतें और मुझे लगता है कहीं न कहीं इमजिनेशन की भी कमी है क्यों है यह नहीं पता शायद जहां इमेजिनेशन है वहाँ कनेक्शन नहीं है जमीन से और जहां कनेक्शन है वहां इमाजिनेशन नहीं है आजादी आने के बाद जो पुलिटिकल लीडर आए चाहे वो नहरू हो या और लोग हो वो इस देश को जहां पे 9% फीमेल लिट्रिसिटी थी आज 74% से उपर है हमें एक शौक है कहने का कि 70 साल म जटने नहीं है जिसका जर्या किसी भी चीज से एंगेज करने का जो है वो में एंटरने यूट्यूब से है आपको उन ''स्पेस्स में'' एंटर करना पड़े है आपको जो और म्यूजिक सिरफ वैशनवजन गां शायद नहीं हो तो आपको जो नए जनेरेशन का म्यूजिक है जो रैप रैपिंग है जो स्लैम पोईट्री है जो स्टैन अप कमेडियन्स है उनके साथ एंगेच करना होगा जब वो गांधी को और अहिंसा को लेके अपनी लैंगुज में लोगों तक जाएंगे तो आटोमेटिकली वो नई जनरेशन तक पहुंचे का हमको ग है कि यहालों में में भीतर हो जाएंगे।